अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असलम आलम और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल से या ये कि लैपटॉप से दुबई का वीज़ा कैसे चेक कर सकते हैं, यूएई का वीज़ा कैसे चेक कर सकते हैं कि ये असली है या ये कि डुप्लीकेट है। तो चलिए इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर हम गूगल पर आ जाते हैं। दोस्तों, इस चीज़ को चाहें तो आप अपने मोबाइल के ज़रिए भी कर सकते हैं या ये कि अगर आपके पास में लैपटॉप है तो लैपटॉप के ज़रिए भी कर सकते हैं। तो आप जो है मोबाइल में या ये कि लैपटॉप में गूगल ओपन कर लें और यहाँ पर आप लिखें UAE visa check online. सबसे ऊपर में आप लोगों को नज़र आ रहा होगा UAE visa check online, इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले नंबर पर जो है यहाँ पर आप लोगों को आईसीपी स्मार्ट सर्विस ये नज़र आ रहा होगा, इस पर हम क्लिक करते हैं। मोबाइल में भी आप लोगों को इसी तरह शो करेगा, तो वहां पर आप लोगों को इसी तरह ओपन करना है। तो इसके ओपन होने के बाद थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, ये जो है लोड ले रहा है अभी। दोस्तों ये जो है ओपन हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा I got it कर लेता हूँ इसको। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों ये जो है अगर आप लोगों के सामने में ओपन होने के बाद ये अगर अरबिक में ओपन हो जाए तो यहाँ पर आप लोगों को जो है इंग्लिश में ओपन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पेज को आप इंग्लिश में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर हमको दूसरा काम क्या करना है, पब्लिक सर्विस, इस पर हम क्लिक करेंगे। पब्लिक सर्विस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों हो सकता है कि मोबाइल में आप लोगों को कुछ ज़्यादा मेहनत लगे, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ मोबाइल में आप लोगों को वैसे ही ढूंढ करके करना है। पब्लिक सर्विस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों के सामने में इस तरह का ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ पर इसके बाद आप लोग देख सकते हैं ये जो है फाइल वैलिडिटी, इस पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों मोबाइल में हो सकता है कि आप लोगों को ढूंढने में थोड़ी सी दिक्कत हो, लेकिन मेहनत करके आप लोगों को ऐसे ही करना है। आप लोग जो फिर अच्छी तरीके से वीज़ा चेक कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों के सामने में जो है इस तरह ऑप्शन आएगा। यहाँ पर फाइल नंबर है और जो है पासपोर्ट इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पर हम passport number पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे में आप लोगों को सेलेक्ट द टाइप, यहाँ पर हम वीज़ा वीज़ा पर चेक करेंगे क्योंकि हम वीज़ा चेक करने जा रहे हैं। यहाँ पर हमको जो है passport number डालना है, तो यहाँ पर हम passport number डाल देते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों को हम दिखाने वाले हैं आगे की चीज़। यहाँ पर दोस्तों हम passport number डाल चुके हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम passport number का जो है वैलिडिटी ये सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने दोस्तों ऊपर में passport number लिख दिया, इसके नीचे हम पासपोर्ट का जो है वैलिडिटी लिख दिया है। यहाँ पर हम जो है कंट्री सेलेक्ट कर चुके हैं। इसके नीचे में आप लोगों को I am not robot नज़र आ रहा होगा, इस पर हम क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम जो वेरिफिकेशन पूछ रहा है, ये दोस्तों I am not robot जो है चेक हो चुका है। थोड़ा इसको हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करते हैं।
यहाँ पर नीचे में दोस्तों देख सकते हैं इस वीज़ा का जो है, जो मैंने वीज़ा चेक करने की कोशिश कर रहा था, यहाँ पर जो है पूरी इसकी जानकारी आ चुकी है। यहाँ पर आप लोगों को फाइल नंबर नज़र आ रहा होगा। इसी तरह यहाँ पर वीज़ा के अंदर में एक यूनिफाइड नंबर होता है। यहाँ पर आप लोगों को दुबई का वीज़ा नज़र आ रहा होगा। दोस्तों यहाँ पर जो है इसी तरह का यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यूनिफाइड नंबर। तो आप लोगों को यहाँ पर बराबर चेक करना है कि नंबर बराबर है या नहीं है। तो वीज़ा के अंदर में जो यूनिफाइड है इसी तरह वो उस यूनिफाइड को आप लोग जो है देख लें। दोस्तों जिस भाई ने हमें व्हाट्सएप के ज़रिए वीज़ा चेक करने के लिए कहा था, हम सब कुछ मिला चुके हैं। तो यहाँ पर क्या है कि सब कुछ बराबर दिखा रहा है, सब कुछ ओके दिखा रहा है। इसका मतलब हुआ कि जिस भाई ने हमें व्हाट्सएप के ज़रिए वीज़ा भेजा था वो वीज़ा बिल्कुल करेक्ट है। अगर इसी तरीके से आप लोगों को सिस्टम में शो करता है तो इसका मतलब है कि वीज़ा हंड्रेड परसेंट ओके है, इसमें कोई भी डुप्लीकेट काम नहीं हुआ है। दोस्तों इसी के साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि कतर का वीज़ा कैसे चेक करते हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। जाकर के आप Gulf Xpert यूट्यूब चैनल पर जाकर के ज़रूर देखें। उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो वहां पर भी जाकर के आप देख सकते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।